कुरान के साथ छेड़शाड करने वाले शिया वक्फ वोड मुख्य वसिम रिजवी पर देश द्रोह का मुकदमा लगाने के मांग को लेकर सर्वधर्मसंग के माधियम से राष्टपती के नाम एंदोर संभाग आयुक्त कारेले पर ग्यापन दिया गया जिसको लेकर पूरे देश में बलकी पूरे विश्व में इसका विरोध हो रहा है वसिम रिजवी को सक्त से सक्त सजा देने की मांग को लेकर मुस्लिम धर्म के लोग आज ग्यापन देने पहुँचे हैं मंजूर बेक के मुताबिक वसीम रिजवी की सक्रत्य से देश के मुस्लिमों में शांती भंग करने की कोशिश की गई है। इंदोर सी ब्यूरो राकेश सचर के साथ सती शर्मा की रिपोर्ट। मातियम से मालूप पड़ा है। तो सभी और उन्हीं के परिवार ने भी विरोद किया। क्योंते उन्हें जो नीज हंकत की है। बहुत नीजे जाके है। और अग्मारों में और मेडिया में बने देने के कारण ये बयान उन्हें है। किताब जिसे सभी समाज के लोग मानते हैं। कुरान को भी सभी लोग मानते हैं। जीता को भी सभी लोग मानते हैं। और कोई भी लाम है। जो ने सुप्रीम कोड में पेटिशिन जारी किये। या जो लगई ये बिडिशाथ। सुप्रीम कोड़ भी किसी भी धर्म की जीता को या किसी भी धर्म की किताब को सुप्रीम कोड़ भी नहीं बिला है हम सभी लोगों सभी धर्म के लोगों को उचित विस्वास है और नियाले पर विस्वास है तो उसकी जाची का खारीज होगी लेकिन हम लोग जो आए हैं हमार वस्यम्री जीवी पे तुरन मुकदमा कायम होना चीए आज वस्यम्री जीवी ने किसी के कुरान पर बात उड़ाईए कई कोई गिता पर उड़ाएगा तो ऐसे लोगों को इस से देश पर बहुत बड़ा खत्रा है आज मुस्लिम समाज का पवित्र कुरान में से आयते हटाने की बात कही गई है जिसका भारत में नहीं पूरे विस्वों में विरोध हुआ है पर यह चोटी घटना नहीं है मुस्लिम समाज को उसकाने की घटना थी है कि मुस्लिम समाज हाथ होगा सडकों पर आएगा जिससे देश की सामपदाएक सद्वाओना बिगड़े ह इस समेश्या को लेका राज मानिय संभागायोक्ति मोहदे करने पोचे हैं वो पोच के राश्पति मोहदे के नाम इक ग्यापन हमने प्रसित किया है उसमें हमने मांग कि है कि रीट पीशिशन लगाने वाले किसके कहने से साजी साशी है इसकी विजाच हो इतनी बड़ी घटना घटी जिससे पुरा देश मेनी विश्व में इसका रोश है आज मुस्लिम समाज यह तो बहुत छोटे और बहुत कम लोग यह मुजुद हुए कुरान के बीज़े सर कटा ले आ दिम इसमें चब्बित आयतों का उसने विरोत किया है लेकिन हमने भी जानकारों से पूरे देश में जानकारों से चर्चा हुई है सुप्रिम कोट में जो पिटीशन लगी है एक तो कोट को यह पावर नहीं है तो वो किसी भी गिरंट या चाहे हिंदू समाज का हो या सिख समाज का हो या सिया समाज का हो या मुस्लिम समाज गिरंट में से कोई भी लिखी वी चीज बदली नहीं जा सकती है तो हमें नियाले पे उचित नियाले पे और सुप्रिम कोर्ट पे विशेश कर विश्वास है जो उसने रीट पीटीशन लगई है वसीम रिजवी ने उसने बहुत नीश्टा और बहुत छोटी हरकत किसके नाम दिया और क्या मांग किये राश्पती मोदे के नाम एक ग्याम पन दिया है और इसमें हमने जो साजिस हुई है कुरान में सायत रटाने की जो पीटीशन लगए इसकी जाच्छो और वसीम रिजवी के खिलाफ तदकाल मुकदमा कायम होना ची है कौन है मसीम रिजवी कहा का? हेलो फ्रेंट्स आप देखरा है हमारा चैनल स्वaden हमारे सारे वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब रें और बा fundo आप में लगे पेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूलें